नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, मैं सीमा सिंह Anand tutorial में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की पाठशाला में हम कक्षा आठवीं विषय hindi, hindi विषय में बच्चों आज हमारा पाठ आठ mera vidroh, आज हम इस पाठ के swadhyay करेंगे। ठीक है। शब्द वाटिका, किलकना खुशी में चिल्लाना, डपटना डांटना, मटर गश्ती मौज में घूमना, पारावार सीमा, आवक खड़ा रहना, अचंभित हो जाना, काफूर होना, गायब हो जाना, नीचा दिखाना, अपमानित करना, तिल मिला जाना, गुस्सा होना, चौपट करना, बर्बाद करना, परवाह ना रहना, सीमा ना रहना। मुहावरे, आपे से बाहर होना, बहुत क्रोधित होना। सूचना के अनुसार कृतियां करो। जैसे सूचना है उसके अनुसार हमें कृति करना है। पहला, एक शब्द में उत्तर लिखो। हमें बस एक शब्द में उत्तर लिखना है बच्चों। पहला, बेटे की मातृभाषा। बेटे की मातृभाषा क्या है? hindi. तो हम उत्तर में लिखेंगे hindi. दूसरा, बेटे की शिक्षा की माध्यम भाषा। बेटे की शिक्षा की माध्यम भाषा क्या थी? अंग्रेजी। ठीक है। अब प्रश्न दूसरा संक्षेप में लिखो। पहला प्रश्न, रमन के जन्मदिन पर ना जाने देने के बाद लड़के द्वारा किया गया विद्रोह। कौन सा विद्रोह हुआ था? उत्तर देखिए, रमन के जन्मदिन पर ना जाने देने के बाद लड़के द्वारा किया गया विद्रोह, जोर जोर से लड़ना, जिद मचाना और रोना चिल्लाना। ठीक है। प्रश्न दूसरा, नुक्कड़ की दुकान से घर लौटने पर बेटे द्वारा देखा दृश्य। उत्तर, नुक्कड़ की दुकान से घर लौटने पर बेटे द्वारा देखा दृश्य, पिता गलियारे में खड़े खड़े दीवार से कोहनियां टिकाए निशब्द रो रहे हैं। प्रश्न तीसरा, कारण लिखो। अंग्रेजियत वाले परिवार के बच्चों का दबदबा रहता था। उत्तर, अंग्रेजियत परिवारों के बच्चों का दबदबा रहता था। वे छोटी उम्र में ही धारा प्रवाह अंग्रेजी बोलते थे। दूसरा प्रश्न, पिताजी झल्ला पड़ते थे।
उत्तर, पिताजी झल्ला पड़ते थे। लेखक जब कभी डोनेशन या जलसे आदि के लिए चंदे वगैरह की छपी पर्चियां लाता। तीसरा, लड़के की माँ उसे पढ़ा नहीं पाती थी। उत्तर, लड़के की माँ उसे पढ़ा नहीं पाती थी, वे अंग्रेजी माध्यम की पढ़ाई नहीं करा सकती थी। प्रश्न चार, ऐसे प्रश्न बनाओ जिनके उत्तर निम्न शब्द हो। तो बच्चों, यहाँ पे उत्तर दिया गया है, इसे देखकर हमें प्रश्न बनाना है। ठीक है, साइकिल, दूसरा है बेसब्री, तीसरा सब छपी पर्चियां और चौथा पारावार। अब मैं लाइन से आपको उत्तर बताती हूँ। पहला, साइकिल। लड़का किस वाहन से स्कूल जाता था? उत्तर में आ गया ना बच्चों, साइकिल। दूसरा, बेसब्री। लड़का रमन की वर्षगांठ का किस तरह इंतजार कर रहा था? इसका उत्तर क्या आएगा? बेसब्री। तीसरा, छपी पर्चियां। पिताजी क्या देखकर झल्ला उठते थे? तो उत्तर क्या आएगा? छपी पर्चियां। चौथा, पारावार। माँ की खुशियों का क्या ना था? क्या ना था माँ की खुशियों का? पारावार। ठीक है बच्चों, अब हम प्रश्न पांच करेंगे। संजाल पूर्ण कीजिए। लाल परी के जादुई देश की विशेषताएं। लाल परी जो थी उसके जो जादुई देश था उसकी विशेषताएं क्या थी, वो हमें लिखना है। पहला रिबन्स, दूसरा प्रेजेंट्स, तीसरा टाफियां गुलदस्ते सा सज्जा, चौथा ढेर के ढेर झूलते रंग बिरंगे गुब्बारे। पहला क्या है? रिबन्स, दूसरा प्रेजेंट्स, तीसरा टाफियां गुलदस्ते सा सज्जा, चौथा ढेर के ढेर झूलते रंग बिरंगे गुब्बारे। ठीक है। प्रश्न पाँच, भाषा बिंदु। पाठों में आए हुए उपसर्ग और प्रत्यय वाले शब्द ढूंढो तथा उनके उपसर्ग प्रत्यय अलग करके मूल शब्द लिखो। उत्तर, पहले बच्चों शब्द, उपसर्ग और मूल शब्द। पहला निरुत्तर, उपसर्ग निर, मूल शब्द उत्तर। दूसरा अतिरिक्त, उपसर्ग अति, मूल शब्द रिक्त। तीसरा संवेदना, उपसर्ग सम, मूल शब्द वेदना। चौथा सर्वप्रथम, उपसर्ग सर्व, मूल शब्द प्रथम। पांचवा अनावश्यक, उपसर्ग अन, मूल शब्द आवश्यक। छठा अवशेष, उपसर्ग अ, मूल शब्द शेष। सातवां, अविवेकी, उपसर्ग अ, मूल शब्द विवेकी। आठवां, प्रशासन, उपसर्ग प्र, मूल शब्द शासन। नौवा, तत्पश्चात, उपसर्ग तत्, मूल शब्द पश्चात। दसवां, बहुमंजिला, उपसर्ग बहु, मूल शब्द मंजिला। अब इसके बाद बच्चों, अभी हमने यहाँ पे शब्द, उपसर्ग और मूल शब्द देखा है। अब हम शब्द, मूल शब्द और प्रत्यय देखेंगे, ठीक है। शब्द बुद्धिमानी, मूल शब्द बुद्धि, प्रत्यय मानी। शब्द पशुता, मूल शब्द पशु, प्रत्यय त। शब्द राष्ट्रीय, मूल शब्द राष्ट्र, प्रत्यय ई। ईमानदार, मूल शब्द ईमान, प्रत्यय दार। विचारशील, मूल शब्द विचार, प्रत्यय शील। संबंधित, मूल शब्द संबंध, प्रत्यय इत। तन्मयता, मूल शब्द तन्मय, प्रत्यय ता। जंगली, मूल शब्द जंगल, प्रत्यय ई। महिमामयी, मूल शब्द महिमा, प्रत्यय मयी। महत्वपूर्ण, मूल शब्द महत्व, प्रत्यय पूर्ण। तो बच्चों ये हमारा हो गया। अब आगे देखो, उपयोजित लेखन, निम्न मुद्दों के आधार पर विज्ञापन लिखो। उसमें स्थल, जगह, संपर्क, पुस्तक मेला, दिनांक, समय, ये सभी होने चाहिए, ठीक है। मैं आपको दिखाती हूँ बच्चों। मनोहर कहानियां, रुचिकर कविताएं, गुदगुदाने वाली कार्टून कथाएं, मन में उमंग भरने वाले एकांकी तथा कल्पना लोक में विचरण कर, कराने वाले बाल उपन्यास एक ही स्थान पर प्राप्त करने का सुनहरा अवसर प्रदान करेगा बाल पुस्तक मेला। Gala hall, church gate, Mumbai चार शून्य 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 एक जीरो, बीस नवंबर से तीस नवंबर दो हजार अठारह। समय सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे। इस प्रकार आपको बनाना है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं।
मैंने समझा, इस पाठ से हमने क्या समझा है वो हमें लिखना है। माता पिता हमेशा अपने बच्चों का भला सोचते हैं। हमारी बुरी आदतों को खत्म करने के लिए वे हमेशा सख्ती से पेश आते हैं। अतः हमें अपने माता पिता के रोक टोक को गलत नहीं समझना चाहिए, उनका सम्मान करना चाहिए। ठीक है बच्चों, स्वयं अध्ययन। अब्राहम लिंकन द्वारा प्रधान अध्यापक को लिखे हुए पत्र का चार्ट बनाकर कक्षा में लगाओ। बच्चों गूगल पे सर्च करिए, आपको मिल जाएगा। उसका आप चार्ट बनाइए और अपनी कक्षा में लगाइए। ठीक है, तो बच्चों हमारी जो आज की पाठशाला है वो यहीं पे समाप्त होती है। अगर आपको मेरी पाठशाला अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। Thank you for watching. Bye bye.